Hello students, today we are going to do class 7 civics chapter Growing Up as Boys and Girls. Being a boy or a girl is a part of our identity. लड़का होना या लड़की होना ये हमारी पहचान, हमारी आइडेंटिटी का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। जब हम बड़े होते हैं तो हम दोनों जेंडर बॉयज़ एंड गर्ल्स में बहुत सारे डिफरेंसेस देखते हैं। यहाँ हम उन डिफरेंसेस की बात नहीं कर रहे हैं जो बायोलॉजिकली हैं, बल्कि उन डिफरेंसेस की बात कर रहे हैं जो सोसाइटी ने क्रिएट करे हैं। और ये डिफरेंसेस बहुत यंग एज से देखे जा सकते हैं। Even in the toys that are given to children, लड़कियों को अलग टॉयज़ दिए जाते हैं, लड़कों को अलग टॉयज़ दिए जाते हैं। लड़कियों को दी जाती हैं डॉल्स खेलने के लिए और लड़कों को कार, टॉय कार दी जाती है, रिमोट कंट्रोल गेम्स दिए जाते हैं। और ये एक तरीका होता है बच्चों को बताने का कि उनके सोसाइटी के अंदर अलग-अलग रोल्स हैं। This is the way of telling children that they have different roles in the society. जिस सोसाइटी में हम रहते हैं वहाँ पे मेन एंड विमेन दोनों के कामों को इक्वली माना नहीं जाता, इक्वली वैल्यू नहीं करी जाती है। इवन डिफरेंस देखा जा सकता है दोनों के स्टेटस में। डिफरेंसेस एग्जिस्ट करते हैं in the way of dressing, the way of talking and the games. हर चीज़ में डिफरेंस है। लड़कियों को ऐसे बोलना चाहिए, लड़कों को ऐसे बोलना चाहिए, दोनों को अलग-अलग तरीके से ड्रेसअप होना चाहिए। हर जगह जो है वो डिफरेंसेस देख सकते हैं, तो हम समझ सकते हैं that there is inequality, inequality exist करती है। इसके लिए अब हम समझ लेते हैं एक केस जो है सामोआ का। अब सामोआ क्या है? सामोआ आइलैंड्स हैं, ये एक बड़ा ग्रुप है छोटे-छोटे आइलैंड्स का। एंड ये आइलैंड है कहाँ? ये है साउथ पैसिफिक ओशन में। साउथ सॉरी पैसिफिक ओशन का ये एक आइलैंड है सामोआ आइलैंड। तो ये रिसर्च है 1920 की, वहाँ की सोसाइटी की, कि वहाँ पे बच्चे कैसे होते थे उस टाइम पे। तो एट that time वहाँ पे सामोआ आइलैंड में बच्चे स्कूल नहीं जाते थे। The children in Samoa island did not go to school. वो घर पे रह के सीखते थे कि कैसे उन्हें अपने छोटे भाई बहन का ध्यान रखना है, कैसे घर के काम करने हैं, ये सब सीखते थे। जब बच्चा चलना सीख जाता था तो उनको उनके बड़े भाई बहन संभालते थे। जब वो पाँच साल के हो जाते थे तभी उन्हें बोल दिया जाता था कि तुम अपने छोटे भाई बहन को संभालो। और जब बच्चे नौ साल के हो जाते थे तो जो बॉयज़ होते थे उनको बाहर काम करने के लिए भेज दिया जाता था, आउटडोर जॉब्स पे भेज दिया जाता था, जैसे फिशिंग, मछलियाँ पकड़ने के लिए, प्लांट करने के लिए कोकोनट्स। और लड़कियों को अभी भी बोला जाता था कि आप घर में छोटे भाई बहन का, बच्चों का ध्यान रखो और घर का काम संभालो। तो आ-, आप यहाँ पे डिफरेंस देख सकते हो बॉयज़ एंड गर्ल्स में कि जब ब-, दोनों ही जेंडर्स नाइन ईयर्स के हो रहे हैं तो बॉयज़ को तो बोला जा रहा है कि आप आउटडोर काम करो एंड गर्ल्स को बोला जा रहा है कि आप घर पे ही रहो और ध्यान रखो बच्चों का। लेकिन जब लड़कियां टीनेज ईयर्स में आ जाती हैं अपनी, तो उनको ज़्यादा फ्रीडम दे दिया जाता है। उनको भी बोल दिया जाता है जब वो फोर्टीन ईयर्स की होती हैं कि आप भी जा सकते हो बाहर फिशिंग ट्रिप्स पे, प्लांटेशन में काम करने के लिए, बास्केट वीव करने के लिए।
एंड कुकिंग की बात करें तो सामोआ आइलैंड में जो कुकिंग करी जाती है वो स्पेशल कुकिंग हाउसेस में करी जाती हैं, जहाँ पे ज़्यादातर काम जो है वो बॉयज़ करते हैं और गर्ल्स जो है वो मदद करती हैं, प्रिपरेशंस करवाती हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि देयर इज़ इनइक्वालिटी, बट आप एक अलग लेवल की इनइक्वालिटी नहीं देख सकते यहाँ पे, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में अनइक्वालिटी नहीं है। इवन जब लड़कियाँ फोर्टीन इयर्स की हो रही हैं तो उन्हें भी अलाउ किया जा रहा है कि वो भी बाहर जा सकती हैं। So there is not much inequality in Samoa. Now next case समझते हैं मध्य प्रदेश का, नाइनटीन सिक्सटीज़ की ये बात है। तो इसमें देखा जा रहा है एक स्मॉल टाउन की बात करी जा रही है मध्य प्रदेश की नाइनटीन सिक्सटी कि वहाँ पे बच्चे कैसे बड़े होते थे। सिक्स्थ क्लास के बाद, बाद बॉयज़ एंड गर्ल्स दोनों के जो स्कूल हैं वो अलग-अलग हैं और उनको बहुत अलग तरीके से डिज़ाइन किया गया है। जो गर्ल्स के स्कूल हैं उसमें सेंट्रल कोर्टयार्ड है। कोर्टयार्ड एक खेलने की जगह बताई गई है जो पूरी तरीके से कवर्ड होती है वॉल से, बिल्डिंग से, ताकि कोई भी देख ना सके। तो जो गर्ल्स का स्कूल है वहाँ पे सेंट्रल कोर्टयार्ड है ताकि कोई भी उन्हें बाहर से देख ना सके। और बॉयज़ के स्कूल में ऐसा कोई कोर्टयार्ड नहीं है, वो खुले एरिया में खेलते हैं। गर्ल्स अगर स्ट्रीट पे जाती हैं, अगर वो गलियों में जा भी रही हैं तो वो घर से स्कूल और स्कूल से घर ही आती हैं। और लड़के जब जाते हैं स्ट्रीट में तो वो खेलते हैं, वो खड़े भी रहते हैं खाली, वो अपनी बाइसिकल्स के साथ स्टंट करते हैं, ट्रिक्स करते हैं। तो हम यहाँ पे डिफरेंसेस देख सकते हैं कि लड़कियों जो होती हैं बहुत डिसेंटली जाती हैं आती हैं, एंड लड़के जो होते हैं उनको जो मन करता है वो करते हैं। लड़कियाँ जो हैं वो उन्हें इवन डर लगता है घर से बाहर निकलने में, तो वो ग्रुप्स में बाहर निकलती हैं कि कोई उन पे अटैक ना कर दे, कोई उन्हें टीज़ ना करने लगे, छेड़ने ना लगे। तो हम यहाँ पे देख सकते हैं कि लड़कियाँ और लड़कों दोनों में कितना डिफरेंसेस है। स्कूल में डिफरेंस देख सकते हो आप, सोसाइटी में डिफरेंस देख सकते हो। तो ये केस था मध्य प्रदेश का इन नाइनटीन सिक्सटीज़। अब हम समझते हैं valuing house work. House work का क्या मतलब होता है? घर का काम, कि जो घर का काम होता है उसको वैल्यू करना। मोस्ट सोसाइटी में देखा जाता है कि जो काम मेन एंड विमेन करती हैं दोनों को इक्वल वैल्यू नहीं किया जाता है। बहुत सारी विमेन हैं जो ऑफिसेज में काम करती हैं और बहुत सारी ऐसी भी विमेन हैं जो घर के काम करती हैं। कुछ केसेस में ऐसा होता है कि विमेन बाहर भी काम करती हैं ऑफिस में और घर में भी काम करती हैं, जिससे, जिसकी वजह से उनके ऊपर डबल बर्डन हो जाता है। तो ये मेन रिस्पॉन्सिबिलिटी हमारी सोसाइटी में मानी गई है कि विमेन की ही मेन, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटी है घर के काम करने की, ध्यान रखने की, सबकी पूरी फैमिली का ध्यान रखने की, बच्चों की, बड़ों की, बीमार लोगों को, सबका ध्यान रखने की रिस्पॉन्सिबिलिटी विमेन की होती है। हाउएवर जो विमेन का वर्क होता है, जो घर का काम होता है, उसको रिकग्निशन नहीं मिलती है, उसको वैल्यू नहीं मिलती, उसको मतलब अनदेखा कर दिया जाता है, उसको नहीं समझा जाता है कि वो कोई काम भी है। जो घर का काम होता है उसमें बहुत सारे टास्क होते हैं और उसमें बहुत फिज़िकल एनर्जी, बहुत फिज़िकल वर्क लगता है। जैसे दोनों ही एरियाज़ की बात करें हम, rural and urban areas, women and girls जो हैं उन्हें पानी भर के लाना होता है रूरल एरियाज़ में जनरली, और बहुत हैवी हैवी सामान लोड करना होता है। जैसे रूरल एरियाज़ में अगर आप देखोगे तो फायरवुड लड़कियों को कैरी करनी होती है। इसके अलावा कपड़े धोना, वॉश करना, क्लोथ्स, क्लीनिंग, सफाई करना, स्वीपिंग, कुकिंग, इन सारी चीज़ों में बहुत ज़्यादा एनर्जी लगती है। बेंड होना, लिफ्ट करना, किसी चीज़ को उठाना, घंटों तक खड़े रहना, तो इसमें बहुत एनर्जी एंड टाइम लगता है। ये बहुत ही टाइम कंज्यूमिंग और एनर्जी कंज्यूमिंग काम है। विमेन के पास बहुत कम टाइम बनता बचता है अपने लिए, लेजर टाइम, खाली टाइम आराम करने के लिए बहुत कम पड़ता है अगर हम कंपेयर करें मेन के साथ। लेकिन फिर भी विमेन को अंडर वैल्यू किया जाता है। As you can see in these pictures, women कितना काम करती हैं, घर का खाना बनाना, साफ़ सफाई करना एंड इन सारी चीज़ों में बहुत एनर्जी लगती है, लेकिन स्टिल इनके काम को दखल मतलब इग्नोर कर दिया जाता है, इम्पोर्टेंस नहीं दी जाती है। Now lives of domestic workers. Domestic workers जैसे कि मेड जो काम करने आती हैं, जो काम करती हैं जैसे स्वीपिंग, क्लीनिंग, तो बहुत सारे टाउन्स एंड सिटीज़ में डोमेस्टिक वर्कर्स को एम्प्लॉय किया जाता है ताकि वो घर के काम करें, जैसे sweeping, cleaning, washing clothes, dishes, खाना बनाना, छोटे बच्चों का ध्यान रखना, बड़े लोगों का ध्यान रखना, एल्डरली का। और ये जो ज़्यादातर डोमेस्टिक वर्कर्स होते हैं ये विमेन होते हैं, मोस्टली विमेन होते हैं। कभी-कभी यंग बॉयज़ और गर्ल्स को भी एम्प्लॉय किया जाता है इस काम के लिए। और जो डोमेस्टिक वर्कर्स काम करते हैं उनको जो वेजेस दी जाती है वो बहुत कम होती है, जितना वो काम करते हैं उस हिसाब से उनको पैसे नहीं दिए जाते हैं। और वो ये काम सुबह सुबह पाँच बजे शुरू कर देते हैं और रात तक बारह बजे तक देखा जाता है कि ये डोमेस्टिक वर्कर्स काम करते हैं, लेकिन फिर भी सोसाइटी में उन्हें रिस्पेक्ट नहीं दी जाती, उनके एम्प्लॉयर्स जो होते हैं उन्हें रिस्पेक्ट नहीं देते इतनी हार्ड वर्क करने के बाद भी। आप देख सकते हो इतनी मेहनत करते हैं सुबह से रात तक, उतना अर्न भी नहीं कर पाते और सोसाइटी में जो लोग उन्हें एम्प्लॉय करते हैं वो उन्हें रिस्पेक्ट भी नहीं करते। तो we it is a high time कि हमें हर इंसान की रिस्पेक्ट करनी चाहिए, विमेंस की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। So women's work and equality. तो अब तक हमने ये तो समझ लिया है कि विमेन के वर्क को इक्वल नहीं माना जाता है, उनको इज्जत नहीं देती, उनके जो घर के काम होते हैं, house hold, care giving work होता है, उनको तो रिकॉग्निशन ही नहीं मिलती। और ये जो इनइक्वालिटी है ये हमारी सोसाइटी में एक लार्जर सिस्टम में प्रेजेंट है और ये इनइक्वालिटी कोई इंडिविजुअल या फैमिली अकेले डील नहीं कर सकती, बल्कि गवर्नमेंट को भी इसमें इन्वॉल्व होना होगा। इक्वालिटी जो है वो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का एक बहुत इंपॉर्टेंट एक प्रिंसिपल है जिसके अकॉर्डिंग मेल या फीमेल कोई भी इंसान जो है किसी के साथ भी कोई डिस्क्रिमिनेशन मतलब भेदभाव नहीं होना चाहिए। लेकिन फिर भी दोनों सेक्सेस के बीच में, दोनों मेल फीमेल के बीच में इनइक्वालिटी अभी भी एग्जिस्ट करती है। अब गवर्नमेंट ने इसके लिए क्या स्टेप्स लिए? गवर्नमेंट समझता है रीज़न इनइक्वालिटी के, वो समझते हैं और इसलिए उन्होंने कुछ पॉजिटिव स्टेप्स लिए हैं, जैसे कि गवर्नमेंट ने आंगनवाड़ीज़ या फिर केयर गिविंग सेंटर्स, जो चाइल्ड केयर सेंटर्स होते हैं वो बहुत सारे विलेजेस में सेटअप किए हैं। ऐसे लॉज बनाए गए हैं जो मैंडेटरी हैं, जिसमें मैंडेटरी कर दिया गया है, मतलब कंपलसरी कर दिया गया है ऑर्गेनाइजेशन के लिए कि वहाँ पे थर्टी से ज़्यादा विमेन वर्कर्स को क्रेच फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करी जाए ताकि वो अपने बेबी के साथ, अपने बच्चे के साथ अपने काम को कर सकें। सो क्रेच फैसिलिटीज़ से क्या होता है, विमेंस जो हैं वो एम्प्लॉयमेंट ज़्यादा कर पाती हैं। सो इससे क्या होता है, ज़्यादा लड़कियाँ स्कूल भी अटेंड कर पाती हैं। तो ये हमने समझा पूरा चैप्टर, जिसमें हमने समझा कि girls and boys, women and men के बीच में इनइक्वालिटी बचपन से, बहुत यंग एज से ही हम देख सकते हैं। दोनों को अलग-अलग रोल्स दिए जाते हैं, वैल्यू नहीं किया जाता है घर का काम जो कि करना चाहिए। It is a high time to recognise household work because it requires a lot of physical energy. Time consuming होता है, आपको लिफ्ट करनी होती हैं चीज़ें, आपको बेंड करना होता है, टाइम नहीं बचता है औरतों के पास अपने लिए लेजर टाइम, अगर आप कंपेयर करोगे मेन से। हमारे घर में जो डोमेस्टिक वर्कर्स आते हैं टाउन्स में, सिटीज़ में, जिनको एम्प्लॉय किया जाता है, उनको रिस्पेक्ट नहीं दी जाती है, उनको उतनी वेजेस नहीं दी जाती है जितना वो डिज़र्व करते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी है कि हमारे दिमाग में ये जो प्रेजुडिस है, ये जो सोच है कि हम किसी को कम समझें, डिस्क्रिमिनेट करें, इसको हमें हटाना होगा, सबको इक्वल समझना होगा, विमेन को भी मेन जितनी इंपॉर्टेंस देनी होगी। सो I hope आपको ये चैप्टर समझ आया। If you like this video, do give it a thumbs up and subscribe to my channel for more such videos. Thank you.